हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में। मैं अमित कुमार सोनी। दोस्तों, एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ जो कि महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर्स में और भी समाचारों में जो कि सुर्खियों में बनी हुई है, सोशल मीडिया पर भी ये काफ़ी सुर्खियों में है और काफ़ी समय से ये मामला उठता रहा है। दोस्तों, ये मामला है ओबीसी के 27% के आरक्षण का, जिसने कि सभी भर्ती परीक्षाओं को मध्य प्रदेश की रोक दिया है। साथ ही प्रवेश परीक्षाओं में भी एक काफ़ी बड़ा हिंड्रेंस बन करके सामने आया है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं जैसा कि ये न्यूज़ है, तो इसमें हेडिंग है कि 27% आरक्षण को लेकर ओबीसी संगठनों ने भरी हुंकार। दोस्तों, तो जानेंगे इस वीडियो में, पूरा वीडियो देखें कि आखिर ये ओबीसी संगठन क्यों लामबंद हुए, कितने संगठन लामबंद हुए, क्या इनकी मांगे रही हैं और सरकार इनके बारे में क्या सोचती है इस ओबीसी आरक्षण के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम प्रमुख हेडलाइंस जो कि मेन रही हैं आज के न्यूज़पेपर्स में उसकी बात कर लें। जैसा कि आप देख सकते हैं, प्रमुख हेडलाइंस जो दी गई हैं कि 27% आरक्षण को लेकर ओबीसी संगठनों ने भरी हुंकार। 27% आरक्षण के लिए लामबंद हुए ओबीसी संगठन। दोस्तों, 18 ओबीसी ऐसे संगठन हैं जिन्होंने कि एकजुटता दिखाई है, एक मंच बनाया है, संयुक्त मंच, और उन्होंने सरकार को चेतावनी दी है कि यदि हमारी मांगें नहीं मानी गई तो हम इस चुनाव में सरकार का विरोध करेंगे। दोस्तों, आइए जानते हैं ये संगठन कौन-कौन से हैं, इनकी बैठक कहां पर हुई। तो दोस्तों देख सकते हैं आप कि मैं प्रमुख संगठनों के नाम आपको बता दूं, वैसे ही 18 संगठन हैं। एक है सबसे प्रमुख है अपाक्स, उसके बाद में दूसरा है ओबीसी महासभा, और तीसरी है ओबीसी कर्मचारी संगठन, और साथ में ही अन्य ऐसे ओबीसी संबंधित सभा और समिति रहे जिन्होंने कि बैठक का आयोजन किया और वहां पर सरकार के विरुद्ध एक लामबंद होने का प्रयास किया। दोस्तों, इसमें है कि ओबीसी की विभिन्न महासभा की बैठक पूर्व महापौर विभा पटेल और अपाक्स प्रमुख भुवनेश पटेल के निवास स्थान पर इस शनिवार को संपन्न की गई। दोस्तों, इनकी मांगें क्या रही कि प्रदेश में सरकारी नौकरी, प्रवेश परीक्षाओं और अन्य पाठ्यक्रमों में 27% आरक्षण की मांग को लेकर अन्य पिछड़ा वर्ग संयुक्त मोर्चा के बैनर तले जल्द ही एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा और इस संबंध में ही ये बैठक जो है विभा पटेल जी के घर पर आयोजित की गई थी, जिसमें कि प्रमुख 18 संगठनों ने इसमें भाग लिया है। दोस्तों, अब प्रश्न उठता है कि आखिर इन संगठनों का एक साथ आने का क्या कारण रहा है, ऐसी क्या सरकार ने गलती कर दी जिसकी वजह से इनको लामबंद होना पड़ा सरकार के विरुद्ध, वह भी जान लेते हैं। जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसके कई सारे कारण रहे हैं। पहला है कि सरकार द्वारा 27 प्रतिशत आरक्षण की अधिसूचना जारी करने के बाद भी कोर्ट का बहाना बना करके भर्ती प्रक्रियाओं और प्रवेश परीक्षाओं में 27 प्रतिशत को ओबीसी वर्ग के लिए लागू न करना। उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि कांग्रेस और बीजेपी दोनों के द्वारा कोर्ट में लंबित 27 प्रतिशत आरक्षण के मामले की सुनवाई में किसी भी प्रकार से रुचि नहीं लेना। दोस्तों, हम जानते हैं कि ये कमलनाथ जी ने लागू किया था और इसको लागू करने के बाद में ये कोर्ट में मामला चला गया और उसके बाद में दोनों ही अपनी अपनी तरफ से पक्षों के थ्रू इसको सॉल्व करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी निर्णय नहीं आया है और उन्होंने रोक लगा दी है कोर्ट ने 27 प्रतिशत आरक्षण पर। उसके बाद है कि ओबीसी आरक्षण का हवाला देकर शिक्षा मंत्री और अन्य प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा दिया गया बयान कि प्रवेश परीक्षाओं और नियुक्ति परीक्षाओं जैसे कि पीएससी है, शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग एक और दो है और भी कई एग्जाम्स है, उनमें कोर्ट का आदेश आने तक आरक्षण को लागू न किया जाना। तो दोस्तों, ये भी काफी विवादित रहा है। तो दोस्तों, आखिर ये विवाद क्या रहा था कि कोर्ट ने इसको लागू नहीं किया था और इसके संबंध जो प्रमुख अधिवक्ता हैं, जो प्रमुख वकील हैं, उनके क्या विचार रहे, ये मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताता हूं। उसके बाद में हम बात करेंगे इनके मांगों की और उनके कार्यकारिणी सदस्य की। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये वीडियो।
और मुख्य सुनवाई के लिए अभी जो रिप्लाई पेश किया गया सरकार के द्वारा, उसमें मेन जो सरकार का पॉइंट है कि ओबीसी की जो पॉपुलेशन है मध्य प्रदेश में वो 51 परसेंट है और टोटल पॉपुलेशन का एससी एसटी ओबीसी की देखी जाए तो उसका टोटल आ जाता है 87 percent population S C S T OBC की है मध्य प्रदेश में। इसलिए हम ओबीसी का रिजर्वेशन 14 परसेंट से बढ़ा के 27 परसेंट कर रहे हैं। जो इंदिरा साहनी का जो जजमेंट है 1993 का ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में नाइन जजेस ने ये बोला है क्लियरली बिल्कुल कि पॉपुलेशन के बेसिस पे कभी भी रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता, क्योंकि इस तरह कहीं रिजर्वेशन दे दिया जाए हिंदुस्तान में तो that will amount to reverse reservation for the general category, कि जनरल कैटेगरी जो है वो तो फिर बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी कहीं कि इस इस प्रपोर्शन को कहीं माना जाए तो तो फिर 87 परसेंट रिजर्वेशन भी दिया जा सकता है हाइपोथेटिकली, क्योंकि एससी एसटी ओबीसी की टोटल पॉपुलेशन मध्य प्रदेश में comes to around 81 to 85 to 87 percent.
तो दोस्तों, ये जो इंदिरा साहनी वाला मामला था, इसकी वजह से कोर्ट में 27 प्रतिशत आरक्षण को रोका गया है और हाईकोर्ट ने जो है इसमें डिसीजन दिया है कि 14 प्रतिशत आरक्षण को ही लागू किया जाना चाहिए, लेकिन अधिसूचना जारी की जा चुकी है। तो इसके संबंध में जो है अब इनकी ओबीसी जो महासभा है और भी जो संयुक्त समिति है उनकी क्या मांगे रही, तो वो आप देख सकते हैं। संगठन ने जो मांगे की हैं कि सामान्य श्रेणी को अनारक्षित श्रेणी कहा जाना चाहिए, जिससे सरकारी नौकरी एवं चुनाव में अनारक्षित सीटों पर अन्य वर्ग एससी, एसटी एवं ओबीसी श्रेणी के लोग भी आ सकें।
दूसरा पॉइंट है कि प्रदेश में ओबीसी की जातिगत गणना की जानी चाहिए। जातिगत गणना के आधार पर जो इक्यावन बावन परसेंट ओबीसी है उसके हिसाब से गणना हो। सभी नौकरियों में और प्रवेश परीक्षाओं में अतिशीघ्र 27 प्रतिशत आरक्षण को लागू किया जाना चाहिए। दोस्तों, इस संयुक्त समिति की ये प्रमुख मांगे रही हैं और साथ में ही उन्होंने कहा है कि उपचुनाव में जो भी पार्टी हमारी बातों का सपोर्ट करेगी, हमारा साथ देगी और इस 27 प्रतिशत आरक्षण के लागू करने के पक्ष में रहेगी, हम उन्हीं का इन 27 सीटों पर साथ देंगे। तो दोस्तों, ये इनकी मांगे थी। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम कि इनके पदाधिकारी कौन-कौन चुने गए और क्या-क्या इनकी व्यवस्थापक रहे। तो देख सकते हैं आप लोग, ओबीसी संयुक्त मोर्चा की कार्यकारिणी के पदाधिकारी एवं सदस्य। दोस्तों, इसमें मुख्य संयोजक बनाया गया है बहादुर सिंह लोधी को। उसके बाद में महामंत्री बने हैं सी एस यादव। सहायक महामंत्री के पद पर चयन किया गया है प्रकाश मालवीय का। और कोषाध्यक्ष बनाई गई हैं जो कि पूर्व महापौर रही हैं विभा पटेल, इनको आप जानते हैं। उसके बाद में अपाक्स ओबीसी महासभा, ओबीसी कर्मचारी संगठन और ओबीसी की विभिन्न महासभाएं इसकी संयोजक बनाई गई हैं। तो दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज थी कि ओबीसी के जो 18 संगठन हैं वो लामबंद हो चुके हैं 27 प्रतिशत आरक्षण को लेने के लिए, और साथ ही यदि ये 27 प्रतिशत आरक्षण के पक्ष में सरकार जल्दी से कोई फैसला नहीं देती तो इस उपचुनाव में हम इनका विरोध कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सभी जो है शिक्षक भर्ती से संबंधित, अतिथि शिक्षक और अब ये ओबीसी महासभा की संयुक्त समिति, ये सभी विरोधी हो गए हैं इस गवर्नमेंट के। तो आगे क्या इसका परिणाम निकलने वाला है ये तो वक्त ही बताएगा। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें नई जानकारी के लिए, शेयर करें वीडियो को और अधिक से अधिक लाइक करें पसंद आता है तो। धन्यवाद, जय हिंद।